Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Physiology of Digestive system. अब हम Digestive system पढ़ने वाले हैं, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो देखो, सबसे पहले हमें बात करनी है कि डाइजेशन क्या होता है। तो आप सभी को ये बात पता है कि डाइजेशन क्या होता है। डाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। बस एक कन्वर्जन है डाइजेशन, ठीक है। और इसके अंदर क्या-क्या प्रोसेस होता है, कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, एंजाइम्स, मैकेनिकल प्रोसेस, डिग्लूटेशन, जितनी भी चीज़ें हैं वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं। बस आज की वीडियो में मैं तुम्हें एक इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ, इसके बाद सारी वीडियो इसके बाद वन बाय वन आती रहेंगी और आप सब इसको देखते रहना। तो सबसे पहले देखो, इसके अंदर मैंने यहाँ पर एक लाइन लिखी है, the process of conversion of complex food. जो हम खाना खाते हैं वो क्या होता है, एक कॉम्प्लेक्स फूड होता है। वो कॉम्प्लेक्स फूड कैसा होता है, जैसे सपोज करो तुमने एक रोटी खाई, ठीक है, तुमने एक चपाती खाई, उसके अंदर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट। या सपोज करो तुमने कुछ और चीज़ खाई जिसके अंदर प्रोटीन होता है, या फिर कुछ और चीज़ खाई जिसके अंदर फैट होता है। तो हम खाना किस फॉर्म में खाते हैं, हम खाना खाते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट की फॉर्म में। लेकिन हमारी बॉडी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि हमारी जो इंटेस्टाइन वगैरह की जो वॉल्स वगैरह है वो एब्जॉर्ब करती है स्मॉलर पार्टिकल्स को। अब अगर वो स्मॉलर पार्टिकल को एब्जॉर्ब करेगी तो जाहिर सी बात है मुझे इन सबको ब्रेक करना होगा स्मॉल स्मॉल यूनिट्स में। जैसे कार्बोहाइड्रेट की स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी हुई, ग्लूकोज हो गई, फ्रक्टोज हो गई, गैलेक्टोज हो गई, ठीक है। तो मुझे इसको ग्लूकोज, लैक्टोज, लैक्टोज के अंदर भी ग्लूकोज गैलेक्टोज होता है, गैलेक्टोज, इन सब में मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको पहले ब्रेक करना पड़ेगा। अगर मैं बात करता हूँ प्रोटीन की, तो प्रोटीन किससे बना होता है, प्रोटीन होता है पॉलीमर ऑफ अमीनो एसिड। तो यहाँ पर मुझे पहले, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसको प्रोटीन को ब्रेक करना पड़ेगा किसमें, अमीनो एसिड के मोनोमर्स में। उसके बाद ही मैं इसको एब्जॉर्ब करवा सकता हूँ अपनी बॉडी के अंदर। इसी तरीके से फैट, अगर हम बात करते हैं फैट की, तो ये फैट हमारी बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होता है कब, जब ये ब्रेक हो जाता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। तो बात समझ आ रही है। इसके अंदर हमें क्या करना है, इन कॉम्प्लेक्स चीज़ों को कन्वर्ट करना है एक सिंपलेस्ट फॉर्म में, सिंपलेस्ट एब्जॉर्बेबल फॉर्म में, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं डाइजेशन। बस सिंपल सा ये फंडा है। अब ये डाइजेशन है, इसके दो मेथड होते हैं। एक होता है इसके अंदर मैकेनिकल मेथड और दूसरा होता है बायोकेमिकल मेथड। ठीक है, एक होता है मैकेनिकल मेथड और दूसरा बायोकेमिकल। मैकेनिकल मेथड के अंदर क्या होता है, जैसे कि हमने खाना खाया और मैकेनिकली हम उसको तोड़ रहे हैं सिंपल फॉर्म में, कॉम्प्लेक्स से। जैसे कि हमने खाना खाया, खाना खाने के बाद हम उसे दांत से चबाते हैं, जैसे हम मैस्टिफिकेशन बोलते हैं, च्यूइंग बोलते हैं, वो क्या हो गया हमारा मैकेनिकल प्रोसेस हो गया या मैकेनिकल मेथड हो गया। दूसरा आता है इसके अंदर बायोकेमिकल। बायोकेमिकल जिसके अंदर एंजाइम एक्ट करते हैं। तुम्हें पता है हमारे पूरे Digestive system में बहुत सारे एंजाइम्स हैं और वो सारे एंजाइम्स एक्ट करेंगे जो कन्वर्ट करते हैं कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपलेस्ट फूड में। ठीक है, अब इस ये हो गया इसका इंट्रोडक्शन। अब मैं जो बहुत ज़्यादा बेसिक बातें हैं वो नहीं बताऊंगा, जो हमने टेंथ क्लास किया, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ी थी, इलेवंथ क्लास में पढ़ी थी। इलेवंथ की बात फिर भी बहुत सारी इसके अंदर आएगी, लेकिन ज़्यादा वो नहीं बताऊंगा, जैसे इंजेशन क्या होता है ये सारी बातें नहीं बताऊंगा। मैं डायरेक्ट आगे चलता हूँ, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं सिर्फ उसको ही कवर करूँगा। अब जैसे इसके बाद आती है Wall ऑफ जीआईटी। ठीक है, हम इसकी वॉल्स के बारे में पढ़ेंगे, तो वॉल्स भी हो सकता है तुम सबको पता हो। हम वॉल्स पढ़ने वाले हैं इसकी आउटर से इनसाइड। हम क्या करते हैं, जैसे हमारी पूरी जीआईटी हो गई, जीआईटी ट्यूब हो गई, हमने क्या करा है इसमें कट लगाया। ठीक है, कट लगाने के बाद में ये कुछ इस तरीके से हो गई और हमने एक छोटा सा कट ले लिया इस तरीके से, और हमने ये एक थिन शीट हमें मिल गई और उसको हमने माइक्रोस्कोप के अंदर देखा तो हमें कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर मिलेगा, इस टाइप का स्ट्रक्चर। इसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स सेक्शन। तो हमने क्या लिया, ट्रांसवर्स सेक्शन लिया किसका, जीआईटी की Wall का। तो इस तरीके से कुछ दिखता है। तो अब देखो जो इसके अंदर आउटरमोस्ट लेयर होती है ये, इसको बोला जाता है serosa. Outermost layer is called serosa. ठीक है, हम आउटर से अंदर की तरफ चल रहे हैं। ये क्या है हमारे यहाँ पर कैविटी है, बाकी सारी ये कवरिंग्स आ जाती है। तो यह आउटर हो गई सिरोसा। इसके बाद आती है मस्कुलरिस। मस्कुलरिस डबल लेयर होती है, ये और ये, ये दोनों क्या है हमारी मस्कुलरिस है। ये है हमारी आउटर, अभी मैं पहले यहाँ लिख देता हूँ मस्कुलरिस। ठीक है, ये हो गई हमारी यहाँ पर आउटर लेयर मस्कुलरिस की, और this one is inner layer. ठीक है, आउटर होती है लॉन्गिट्यूडनल लेयर और इनर होती है सर्कुलर लेयर। इसके बाद नेक्स्ट लेयर आती है इसके अंदर सब mucosa. This one is sub mucosa and inner most layer is called mucosa. और बीच में प्रेजेंट होता है इसके अंदर ल्यूमेन।
तो ये होता है इसका ल्यूमन, ठीक है। अब इनके बारे में पढ़ेंगे कि ये जो लेयर्स हैं ये किस किस से बनी होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सिरोसा की हम बात करते हैं। सिरोसा बनी होती है विजरल एपिथेलियम से। एपिथेलियम हमारी पूरी बॉडी के ऊपर बहुत जगह पर प्रेजेंट होती है। सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम हो गया, कॉलमनार एपिथेलियम, मतलब बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होती है। उसके अलग अलग टाइप्स होते हैं जहाँ जहाँ वो जाती है। लेकिन जो Digestive system के ऊपर एपिथेलियम होती है उसे बोलते हैं विजरल एपिथेलियम, या फिर उसका दूसरा नाम होता है मीजोथीलियम। तो जो हमारी सिरोसा बनी होती है ये बनी होती है मीजोथीलियम से, मीजोथीलियम, और साथ में इसके कुछ कनेक्टिव टिश्यू भी होते हैं, इसलिए हम यहाँ पर लिखते हैं एंड सम कनेक्टिव टिश्यू। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें सर वही बता रहा हूँ मैं, ध्यान रखना। तो हमारी सिरोसा किसकी बनी होती है? Visceral epithelium which is also called mesothelium, साथ में कुछ कनेक्टिव टिश्यूज। ये बात समझ आई। अब इसके बाद देखो आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं मस्कुलरिस की। तो मस्कुलरिस बनी होती है दो लेयर से। Outer layer is called, outer layer is longitudinal is called outer muscularis and inner layer is circular is called inner muscularis. ठीक, अभी जो आउटर और इनर लेयर है इन दोनों के बीच में एक प्लेक्सिस प्रेजेंट होता है, मतलब यहाँ पर नर्व सप्लाई होती है और उसको हम बोलते हैं ऑराबैक प्लेक्सिस। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे जब हम नर्व सप्लाई पढ़ेंगे जीआईटी की, ठीक है, तब बात करेंगे। वो प्रेजेंट किसके बीच में होता है? Outer layer and inner layer of muscularis के बीच में प्रेजेंट होता है ऑराबैक प्लेक्सिस। अब इसके बाद आता है सब म्यूकोजा। सब म्यूकोजा के अंदर सबसे ज़्यादा ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं। ज़्यादातर blood supply, nerve supply, lymph, lymphatic drainage सब म्यूकोजा के अंदर से ही होता है। तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है तुम्हें। अब बात करते हैं म्यूकोजा की। तो म्यूकोजा क्या है हमारी? सबसे ज़्यादा इनर मोस्ट लेयर है। इनर मोस्ट लेयर कौन सी है हमारी? म्यूकोजा है, और इसी के अंदर सबसे ज़्यादा ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो इसके अंदर ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये हो गई हमारी जीआईटी की Wall. I hope तुम्हें समझ में आ गई होगी। अब ये हमारी इंट्रोडक्टिव वीडियो है, इसके अंदर हम एक अपना एक टॉपिक और कवर कर लेते हैं। जो अगर हम बात करते हैं पूरी जीआईटी की, तो पूरी जीआईटी के अंदर छः स्पिंचर होते हैं। पूरी जीआईटी के अंदर टोटल सिक्स स्पिंचर प्रेजेंट होते हैं। हम वन बाय वन वो देखते हैं, ठीक है। देखो total six sphincter is present in whole GIT. मैं वन बाय वन तुम्हें बताता हूँ और उनकी लोकेशन बताऊंगा कि वो हमारी बॉडी के अंदर कहाँ प्रेजेंट होते हैं पूरे जीआईटी में, पूरे जीआईटी में। जैसे सबसे पहले आता है इसके अंदर अपर ईसोफेजियल स्फिंटर, ठीक है। और दूसरा आता है इसके अंदर लोअर ईसोफेजियल स्फिंटर। देखो अगर हम बात करते हैं अपने ईसोफेगस की, तो ईसोफेगस हमारा फेरिंग से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। फेरिंग से स्टार्ट होकर कहाँ तक पहुँचता है वो? डायफ्राम को पियर्स करता हुआ स्टमक तक पहुँचता है। तो ये हो गया हमारा ईसोफेगस। अब सपोज करो ये हो गया हमारा यहाँ पर डायाफ्राम, और यहीं से स्टार्ट होता है हमारा स्टमक। कुछ इस तरीके से मैंने बना दिया है रफ, रफली डायग्राम, और इसके ऊपर प्रेजेंट होगा हमारा फेरिंग्स। तो जो अपर ईसोफेजियल स्फिंक्टर होता है वो हमारा यहाँ कहीं प्रेजेंट होता है फेरिंग्स और ईसोफेगस के बीच में। और जो हमारा लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है वो प्रेजेंट होता है स्टमक की जब एंट्री होती है ईसोफेगस की, स्टमक के अंदर जब एंट्री होती है वहाँ पर प्रेजेंट होता है हमारा लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर। बात क्लियर है। अब हम आते हैं अपने थर्ड स्फिंक्टर पर। जो हमारा थर्ड स्फिंक्टर प्रेजेंट होता है जीआईटी में, उसका नाम है पाइलोरिक स्फिंक्टर। वो है हमारा पाइलोरिक स्फिंक्टर। अगर हम बात करते हैं स्टमक की, तो स्टमक के चार पार्ट होते हैं, ठीक है, मेनली तीन होते हैं, लेकिन किसी किसी बुक में तुम्हें चार मिलेंगे। तो उसका जो ये पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं पाइलोरस, पाइलोरस पार्ट। और यही पाइलोरस पार्ट में प्रेजेंट होता है हमारा तीसरा स्फिंक्टर, जिसे हम बोलते हैं पाइलोरिक स्फिंक्टर। बात क्लियर है, ठीक है। हम अब हम आगे बढ़ते हैं अपने चौथे स्फिंक्टर की तरफ, जिसका नाम है sphincter of Oddi. Sphincter of Oddi. अब ये कहाँ प्रेजेंट होता है? ये प्रेजेंट होता है हमारा, इसके साइड में क्या होगा बच्चे, यहाँ पर लीवर होगा हमारा, ठीक है। और लीवर से क्या निकलता, और यहाँ पर होता है कहीं गॉल ब्लैडर, और ये गॉल ब्लैडर से निकलती है सिस्टिक डक्ट, ठीक है। ये दोनों आपस में कंबाइन होती हैं। चलो मैं तुम्हें इसका नाम वगैरह भी नहीं बता रहा। और यहाँ कहीं pancreas, pancreas से आई पेनक्रियाटिक डक्ट वगैरह, और पेनक्रियाटिक डक्ट के बाद यहाँ पर ये खुलता है हमारा सेकंड पार्ट ऑफ ड्यूोडिनम में, ठीक है। अब ये स्टमक है, स्टमक के बाद क्या स्टार्ट हो जाएगी हमारी, स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से हमारी सपोज करो स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट हो गई इस तरीके से, ये हमारी हो गई स्मॉल इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, जो उसका फर्स्ट पार्ट है ये ड्यूोडिनम, तो इसके सेकंड पार्ट में यहाँ पर जितने भी यहाँ पर इसके सिक्रेटरी प्रोडक्ट हैं, एंजाइम्स वगैरह हैं, वो सारे यहाँ पर सेकंड पार्ट ऑफ ड्यूोडिनम में ओपन होते हैं। यहाँ पर ओपन होते हैं तो यहाँ पर एक स्फिंक्टर लगा होता है जिसको हम बोलते हैं स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, ठीक है। बात क्लियर हुई। अब हम आगे मूव करते हैं इसके अंदर फिफ्थ स्फिंक्टर पर, जिसका नाम है इलियोसीकल स्फिंक्टर।
इलियोसीकल स्फिंटर। अब इलियोसीकल स्फिंटर कहाँ होता है? अगर हम बात करते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की, तो जब स्मॉल इंटेस्टाइन का लास्ट पार्ट होता है इलियम, ड्यूओडिनम, जेजुनम, इलियम, तो ये हो गया हमारा ड्यूओडिनम, उसके बाद जेजुनम होगा और जेजुनम के बाद क्या स्टार्ट होगा हमारा इलियम। अब इलियम से क्या स्टार्ट होगी हमारी लार्ज इंटेस्टाइन, तो वहाँ पर फर्स्ट पार्ट होगा सीकम। तो जो सीकम की स्टार्टिंग होगी यहाँ से, सीकम जो बनेगा तो सीकम से और सॉरी इलियम के बाद और सीकम से पहले यहाँ पर एक स्फिंटर लगा होगा, जिसको हम क्या बोल देंगे, इलियोसीकल स्फिंटर। और यहाँ से स्टार्ट क्या हो जाएगी हमारी लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाएगी इस तरीके से, जो कि इस तरीके से होती हुई यहाँ पहुँचेगी रेक्टम एंड एनस तक। ठीक है, अब आती है हमारी लास्ट स्फिंटर की बात। हमारा जो लास्ट स्फिंटर होता है उसका नाम है internal and external anal sphincter. जैसे कि नाम से पता चल रहा है ये कहाँ प्रेजेंट होगा, हमारी एनल कैनाल के अंदर प्रेजेंट होगा। तो जो हमारा एनल कैनाल है, ये एनल कैनाल हो गई, तो यहाँ पर दो स्फिंटर प्रेजेंट होते हैं, एक इंटरनल एनल स्फिंटर और एक एक्सटर्नल एनल स्फिंटर। ठीक है, तो हमारी पूरी बॉडी के अंदर जो जीआईटी ट्रैक्ट है, पूरे जीआईटी ट्रैक्ट के अंदर सिर्फ छः स्फिंटर प्रेजेंट है। कौन कौन से हैं? पहला है इसके अंदर अपर ईसोफेजियल स्फिंटर, दूसरा लोअर ईसोफेजियल स्फिंटर, तीसरा पाइलोरिक स्फिंटर, चौथा कहाँ स्फिंटर प्रेजेंट होता है यहाँ पर, यहाँ पर सेकंड पार्ट ऑफ ड्यूोडेनम में, जिसका नाम है स्फिंटर ऑफ ओडाई। ठीक है, इसके बाद इलियोसीकल स्फिंटर यहाँ पर प्रेजेंट है। उसके बाद कहाँ लास्ट में internal and external anal sphincter present होते हैं। ठीक है, बात क्लियर है। तो ये हो गई हमारा इसका थोड़ा सा जनरल इंट्रोडक्शन। अब हम इसके बाद नेक्स्ट क्लास से प्रॉपर डाइजेशन पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और आप अपनी प्रॉब्लम हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अभी बीच में वीडियोस आनी बंद हो गई थी, पर अब रेगुलर वीडियोस आएंगी। अगर तुम्हें कोई सजेशन देना है कि किस टाइप की तुम्हें वीडियोस वगैरह चाहिए तो वो भी तुम मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। Okay, thank you so much guys.